बार्टी ये जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्षया, स्रिमान जेपी नडड़ा जी, राजनास्वी जी, अमिद भाई, निर्मला जी, भाजपा के अन्य वरिष्ट पदाजिकारी गान, देश के कौने कौने में उपसित, सभी भाजपा कार करता है। देश के कई राज्यों में इस समय नववर्ष का उत्सा है। बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है। असम में बोहाद विभू के साथ देश बैशाजिक्षी का जश्ण भी मना रहा है। ओडिशा में पाना सक्रांती हो, केरल में बीशु हो, या फिर तमिलनाडु में नव वर्ष पुथांडु हो। सब को सुपकामनाओं का दौर चल रहा है। आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याइनी की पूजा करते हैं। और मा काट्याइनी अपने दोनों भुजाओं में कमल धारन किये हुए है। ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है। इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है। ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विक्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है। मैं आप सभी को सभी देश समासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ। मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ। मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अप्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई। इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनदन के अथिकारी हैं। मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ। साथियों, पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है। और इसका एक बड़ा कारण है। दस वर्सों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है। भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है। ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संप। युवा शक्ती, नारी शक्ती, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है। हमारा फोकस, डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है। हमारा फोकस, क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है। हमारा फोकस, निवेज से नोकरी, निवेज से नोकरी पर भी है। इस संकल्प पत्र में, क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है। एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है। दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे हैं। भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांशाओं का प्रतिबीम्ब है। साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं। लेकिन काम बहार रुपता नहीं है। जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है। नहीं तो कभी-कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उतको एक बार गरीबी में धकेल देती है। हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा, सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे। फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे समालना। ये उनके स्वात के लिए कहते हैं। वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है। उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती हैं ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए। इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है। मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहेगी। हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ हो और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो। यानि पेड़ भी भी हरे, मन भी भरे और जेब भी भरा रहे। मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी। इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री के केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे। मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुक्त इलाच मिलता रहेगा। मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णय लिया है। इस निर्णय सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है। आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती हैं कि बिमारी की सिर्थी में इलाज का खर्च कैसे आएगी। और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज्यादा होती है। अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्ग को आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा। सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी। साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये हैं। अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही हैं। क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं, एक घर से दो घर बन जाते हैं, और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं। तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे। अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुंचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे। हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिये। अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे। पी-म सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागों की है। एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके है अब तक। भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा। गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी। अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी। साथ साथ आज जो उसको स्कूटर, कार के, पैट्रोल, डिजल का खर्चा होता है। अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी। यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा। साथ यों, बीते वर्षों में करोडों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है। करोडों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए हैं। लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने हैं। इस सफलता को देखते हुए अब भाजपाने और एक संकल्प लिया है। अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाक रुपिय हुआ करती थी। अब भाजपाने इससे बढ़ा कर बीस लाक रुपिय करने का इरादा किया है। और मुझे पक्ता विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है। उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है, छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है। ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा। इससे शहर हो या गाउं, युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे। आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले, ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले। इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई है, एक बहुत बड़ा रिवोलुशन आया है, लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था। आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये, मदद मिल रही हैं, मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है। भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी, एक तो पचास हजार रुपिय का कर्द की जो लिमिक है, उसको बढ़ाया जाएगा। और दूसरा, इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाउं देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा। साथियों, जिनको किसी ने नहीं पूछा, उनको मोदी पूजता है। और यही सबका साथ, सबका विकास का भाव है, और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है। दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है। दिव्यांग साथियों को पी-म आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी। उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके। उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा। इसके लिए विशेश रुप से ध्यान दे करके काम किया जाएगा। ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा। ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है। भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का दिने नहीं लिया है। साथियों भारत आज विमेन लेट डेवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है। पिछले दस वर्ष नारी गरिमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे है। आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे। बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है। दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टूरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है, हम उनको ट्रेनिंग देंगे। अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है। अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारंटी दी है। नमों ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी। गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी। हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे। गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था। आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है। हम ड्रोन पाइलट के नाते पूरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है। सरकार जो ड्रोन दे रही हैं उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है। लेकिन में रानुबव हैं हमारी माताएं बहनें उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है। टेक्नलोजी भी सीख रही है। और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है, आगे भी बढ़ेगा, कमाई भी बढ़ेगी, इतना ही नहीं। एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवोलुशन, टेक्नलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिदी प्रस्तापित हो जाएगे। वो धूरा भी बनेगी। उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी। बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे। साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ दवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं। ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है। पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा। सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी। और ये बहुत बड़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं। देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी। कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है। भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल लेने वाले हैं। इससे स्री अन्द पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा। हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे। भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगे। फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएगे। हमारे मचली पालक साथ्यों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी पूत्सान दिया जाएगा। धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा। भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सफलता मिली है। नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा। भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है। भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है। इससे वेल्व एडिशन होगा, किसान का फायदा बढ़ेगा, रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे। ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लान्ट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे। साथियों, देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए, हमने जन जातिय गवरोव दिवस मनाना ताइक किया है। अगले वर्ष, दोहजार पतीस में, बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है। इसे राष्टिय स्तर पर मनाये जाएगा, जन जातिय गवरोव अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी। बाजपा, जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी। डिजीटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी। वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा। साथ सो से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा। साथ क्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती है। हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे। दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है। हमारा गवरव है। तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपां हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी। प्रयास करेगी। हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है। उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है। भाजपाद्वारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिस को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा। और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे। जैसे नालंदा हो, लोथल हो, होई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बाउद सल हो, जैसे अनेर सलों का विकास किया जाएगा। अभी एक online competition भी चल रहा है, जिसमें देश के लोग टूरिजम के destination की ranking कर रहे हैं। ये टूरिजम destination की ranking जो हो रही है, इसकी आधार पर, अच्छे tourist destination का जो पसंद लोग करेंगे, उनको सिलेक करके, उनके सरवांगेन विकास के लिए, development के लिए, और विदेशी टूरिस्टों को भी आकरसित करें उस रूप में, लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है, टूरिजम वो सक्टर है, जो सबसे कम निवेश में, सबसे जादा रोजगार प्यादा करता है, टूरिजम बढ़ता है, तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले, सभी को इससे फायदा होता है, भाजपा, इको टूरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी, इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा, भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी, साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियात, भाजपा पी तीन तरह के इंफ्रास्टक्टर से मजबूत करने जा रही है, पहला है Social Infrastructure, दूसरा है Digital Infrastructure, तीसरा है Physical Infrastructure, Social Infrastructure के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्टुटुटूस खोड़ रहे हैं, युनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं, मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं, आउशमान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं, इतना ही नहीं, हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स हैं, उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले, एट्सिदेंट कम हो, इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्सेक्टर डेवलप करने जा रहे हैं, ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्म्यान हाइवेज पर जो समय उसको स्दान के लिए चाहिए, अन्य सुविधा के लिए चाहिए, रेस्ट करना हो तो उसको मिले, तो ऐसे बारिक-बारिक अन्यक शेत्रों को ढूंड करके, हम सोशल इंफ्रास्सेक्टर पर बल दे रहे हैं, दूसरा है फिजिकल इंफ्रास्सेक्टर, इसलिए हम देश भर में हाइवेज, रेलवेज, एरवेज, वोटरवेज, उनको आधुनिक बना रहे हैं, तीसरा है डिजिटल इंफ्रास्सेक्टर, और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं, 6G पर काम कर रहे हैं और Industry 4.0 के लिए Digital Infrastructure यह उसकी बैकबॉन होती है हम Industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे Digital Infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को ऑनलाइन बना रहे हैं, Common Service Centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC, ऑनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं, उसके लिए एक प्लेटफर्म ONDC और टेली मेडिशन का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के Infrastructure, Social, Physical और Digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से, पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी, स्केल भी बहुत बढ़ा होगा, एन स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्विक तावमस हैं, हमारे देश में अर्बनाइजेशन को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे अवसर के रूप में देखती है, हम देश में नएने सेटलाइट टाउन्स बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे, रोजगार के नए अवसर बढ़ाएंगे देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है, अपी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नहे विमान का ओर्डर दिया हुआ है, भारत ने वो अपने साथ एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावना है लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप, इससे जुड़ा लोजिस्ट्री, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अनेक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, ये सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वुवाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं, साथियों, भाजपा, देश के कोने कोने में, बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे, बंदे भारत स्लीपर, बंदे भारत चेर, चेरकार और बंदे भारत मेट्रो, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं, आधुलिख भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए, आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं, और करीब करीब पुर्णता पर पहुँच रहे हैं, उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है, अब भाज़पा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेंग दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेंग और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेंग वैसे उत्तर दक्षिर पूरब पसीम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेंग के प्र इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा साथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्च करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन दिर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की तुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संध्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रीक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जार जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रीक वहिकल बिके हैं पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और इए वहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़कर के घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रहे हैं साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा, इलेक्टॉनिक हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा, लीगल एंसॉरंस हब होगा, कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एकोनोमी सेंटर्स भारत में होगे भारत, ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स, ग्लोबल टेक्नोलोजी सेंटर्स, ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्विद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी ऑपर्टुनिटी लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्वित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवसक्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाएं ऐसी सरकार जो देश को विश्षी भारत की तरफ तेज गती से ले जाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का ये संकल्प पत्रा भाजपा का ये मनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानुता के कल्णाण के लिए निरन सरप्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफॉर्म पर्फॉर्म ट्रांस्फॉर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक्त इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक्त समझती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक्षिनता है मद्यम्बर का हक्षिनता है राष्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वरसों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीज़े के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वास्यों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभाव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस की मैजबानी के लिए पूरी ताकट लगाने वागे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवात के लिए रख रहा हूं 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकीकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आये हैं मैं देश वास्यों से प्रार्षना करता हूं कि माभारती के कोटी कोटी जनों के कल्यान के लिए विच्छित भारत के सपने को सिद्ध करने के लिए इस संकल्प पत्र को लागू करने के लिए तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए हमें आशिरवात दे हमारी शक्ती और बढ़ाए मैं इसी एक प्रार्थना के साथ देश वासियों का अभिनेंदन करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद ईस्साद अवासि बहुत कolenilा को मैं झाल देश लुशना करते हुए मैं उसादो विराम च Spaß फिराम मैं में का अवादें जिस भी वास वासियों के साथ अ करते हिसा हुए विराम धन्यवादू और